bigg boss 17 का कल grand finale रहा। Salman खान ने विनर की अनाउंसमेंट की। विनर बनाया munawarfaruqui को। जी हाँ, मुनव्वर ने ankita lokhande, मन्नारा और abhishek को हराकर बिग बॉस का टाइटल अपने नाम किया। जहां एक तरफ मुनव्वर के फैंस उनके लिए बहुत खुश है और उनके डोंगरी में अच्छी खासी भीड़ रही मुनव्वर के इंतजार में, वहीं सोशल मीडिया पर लोग बिग बॉस के विनर मुनव्वर के जीतने से खुश नहीं है। लोगों का मानना है कि मुनव्वर तो डिजर्विंग था ही नहीं। थ्रू आउट गेम मुनव्वर ने ऐसा कुछ खास नहीं किया कि उसे विनर बनाया जाए। विनर बनने लायक मन्नारा थी, विनर बनने लायक ankita थी, abhishek भी था और arun भी था, लेकिन मुनव्वर को फिक्सिंग के तहत जिताया गया है। कई लोगों ने तो Salman खान पर ही इल्जाम लगा दिया और कह दिया कि Salman खान ने मुनव्वर को एक पर्टिकुलर रिलीजन के होने के चलते फेवर किया है और जानबूझकर मुनव्वर को जिताया है। कुछ लोगों का कहना था कि abhishek डिजर्विंग है और abhishek के बजाय मुनव्वर को जिताना गलत है। अगर बिग बॉस को यही करना था तो जनता को बेवकूफ क्यों बनाया। लोगों का कहना है कि बिग बॉस वालों ने जनता के इमोशंस के साथ खिलवाड़ किया है, खेल गए बिग बॉस। एक यूजर ने कहा रोड छाप विनर और रोड छाप शो, तो दूसरे यूजर ने कहा कि abhishek को जिताने में क्या दिक्कत थी। सोशल मीडिया पर अब लोग इस तरह से बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि पिछले कुछ समय से बिग बॉस ने बहुत ही अनडिजर्विंग लोगों को जिताया है। पिछली बार ऐसा एमसी स्टैन के टाइम पर हुआ था और इस बार मुनव्वर को जिताकर एक बार फिर से बिग बॉस ने ये प्रूव कर दिया है कि इस शो में विनर पहले ही फिक्स होता है, पैसे खिलाकर ट्रॉफी हासिल की जाती है। वेल, आपके हिसाब से डिजर्विंग कैंडिडेट कौन था, उसका नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। और आपको क्या लगता है आखिर मुनव्वर ट्रॉफी जीता कैसे, कमेंट सेक्शन में ये भी ज़रूर बताएं।